Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे इस वीडियो में बिहार डीएलएड को लेकर। जी हाँ फ्रेंड्स, हम बात करेंगे कि आपके फॉर्म कब तक जो है भरे जाएंगे और साथ ही साथ फ्रेंड्स बिहार डीएलएड की तरफ से एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दी गई है जो कि आपके एडमिशन से रिलेटेड ही है। सारी प्रक्रिया हम जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जो भी आपके भाई फ्रेंड्स हैं उनको भी ज़रूर शेयर करिएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो एक हिस्ट्री जो कि हर बार आपको देखने को मिलता है कि बिहार डीएलएड की तरफ से एक कैलेंडर जारी किया गया जिसमें ये मेंशन किया गया कि बिहार डीएलएड की जो है परीक्षा इस डेट को होगी, परीक्षा फॉर्म इस दिन भरा जाएगा, यानी कि जनवरी मंथ में। उसके बाद से आपका डेट भी क्लियर कर दिया गया जो आपका ENTRANCE EXAM है। लेकिन ज़मीनी स्तर पर आप देखेंगे तो अभी तक ऐसी कोई भी प्रक्रिया विभाग द्वारा नहीं की गई है, है ना। तो अब आप सभी के मन में ये है कि परीक्षा फॉर्म कब से भरे जाएंगे, हमारा एग्जाम कब तक होगा, काउंसलिंग कब तक होगा, गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट कब तक आपके कॉलेज अलॉट किए जाएंगे। तो सबसे पहली बात, हाल ही में विभाग द्वारा एक नोटिस जारी की गई जो कि आपके डीएलएड को लेकर ही था और जिसमें रजिस्ट्रेशन की मतलब जो भी डीएलएड कैंडिडेट है वो रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। अब रजिस्ट्रेशन में उन कैंडिडेट का जो डीएलएड में मतलब 2023 में परीक्षा दिए थे ENTRANCE EXAM, जो पास हुए थे, जो 3-4 लाख कैंडिडेट फॉर्म फिलअप किए थे, 30,000 प्लस कैंडिडेट पास हुए हैं, है ना। सोच, आप सोच लीजिए, अब उनकी परीक्षा हुई, वो पास हुए, है ना। उसके बाद से मतलब आगे की जो भी प्रोसेस करते करते अब जाके रजिस्ट्रेशन हो रहा है, तो उनकी क्लास कब से स्टार्ट होगी डीएलएड के, कब वो टीचर बनेंगे, यानी कि यही प्रोसेस करने में इनका एक साल प्लस लग जाता है और अभी तक तो आपको फॉर्म ही देखने को नहीं मिला है। तो देखिए, अभी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया लगभग अ, मतलब 9-10 तारीख तक आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन हाँ, जो डीएलएड के नए बैच के कैंडिडेट हैं, उम्मीद है कि फरवरी मिड तक आपको अपना फॉर्म देखने को मिल जाएगा, है ना। और उसमें लगभग 30,000 पोस्ट हैं, यानी कि कैंडिडेट को लिया जाएगा। फॉर्म तो बहुत सारे भरे जाएंगे क्योंकि डीएलएड, अ, इस बारी प्राथमिकता मिल गई है अ, और बीएड को बाहर कर दिया गया है। तो ये सबसे अच्छी चीज़ें हैं। अगर आप आज हम बात करने वाले हैं bihar deled entrance exam 2024 की बेस्ट गाइड के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। आप अपनी तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए इस गाइड को परचेज कर सकते हैं। लिंक DESCRIPTION बॉक्स में है, जिसमें आपको 3000 प्लस बहुविकल्पीय मिल जाएंगे, सॉल्व पेपर मिल जाएंगे, ठीक है। और बिल्कुल आप सभी को इसमें, अ, अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है थ्योरी, साथ ही साथ आप अन्य बुक भी परचेज कर सकते हैं प्रैक्टिस सेट, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। भावी अध्यापक बनना चाहते हैं तो ये आप सभी के लिए बेस्ट ऑप्शन है डीएलएड, ठीक है। तो बिल्कुल आप अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आपके परीक्षा के लिए टाइम नहीं मिलेगा, आगे चल के इलेक्शन भी है। तो कोशिश करेंगे विभाग वाले कि आपकी परीक्षा जल्द से जल्द कंडक्ट हो जाए, परीक्षा जल्द से जल्द फॉर्म फिलअप किए जाएँ, है ना, जल्द से जल्द आपकी काउंसलिंग की जाए, कॉलेज अलॉट किए जाए। और एग्जाम की बात करें तो अगर फरवरी में आपकी जो परीक्षा है, है ना, मतलब फरवरी में अगर आपकी फॉर्म फिलअप की जाती है तो परीक्षा कहीं ना कहीं मई जून में आप सभी को देखने को मिल जाएगा, है ना। अब डिपेंड करता है कि आपकी नोटिफिकेशन कब तक जारी होती है। और देखिए कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगा तो आप सभी को बताया जाएगा। बाकी हमने डीएलएड को लेकर आपकी मेरिट कितनी जाएगी, सिलेबस क्या है, कितने नंबर का आपका पेपर, पेपर होता है, नेगेटिव मार्किंग होता है कि नहीं, सब कुछ आप सभी को बता रखा है। तो आप जाकर प्रीवियस वीडियो चेक करें या फिर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करिएगा, आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा, है ना फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care.